और मानव रोकिंग याप पो लेकिन इस वक्त की बड़ी अब डेट आपको बता दें अर्वेन केर जिवाल को जमानत मांद रही है 15,000 के निजी मुचलके पर जमानत दे दी गई है ED के समझ न मानने के मामले पर ये जमानत दी गई है समझ ये दो पूरे मामले है एक ED के सामने स्मझ न होने न होने का मामला है वही सराब आबसारी घोडाला मामला है तो ये जह जमानत मिली है वह ED के सामने पेच न होने के मामले में जमानत मिली है 15000 के निजी मुचलके पर जो कि मान्यभी इस वक्त avor अपड़ी अपडेट हमें बता रहे थे 15,000 के निजी मुचलके पर जमाना दे दी गई है ED के समंस न मानने के मामले में ये जमाना दी गई है अर्विंद केर्जिवाल को ED के ओर से 8 वार समंस भेजा गया लेकिन कोई न कोई बहाना दे कर कोई न कोई वजह बता कर अर्विंद केज़िवाल E.D. के सामने प्रस्तुत नहीं हुए थे और इसी पूरे मामले में अब 15,000 के निशी मुचलके पर अर्विंद केज़िवाल को अब जमानत मिल गई है, बेल मिल गई है, सीधा हमारे सयोगी आनंद का भी रुख कर लेंगे, आनंद कम से कम ये जो दो कारी मिल रही है, ये जो 174 की जो कारवाई थी, जो E.D. ने कंप्लेंट फाइल की थी, वो एक जमानती अपरात था, उस मामले में जो बेल बॉन्ड भरा है, अर्विंद केज़िवाल तरफ से, उस पर उन्हें बेल जमानत दी गई है, लेकिन अभी जो E.D. ने संबंस किये पुस्ताज में शामिल होने के लिए, बुलाने के लिए, तो अभी अर्विंद केज़िवाल को जो राहत मिली है, वो E.D. ने जो कंप्लेंट फाइल की थी, उस मामले में उन्हें जमानत मिली है, जो जानकारी अब तक मिल रही है, जो सामने आ रही है, ठीक है, आनन बने र बिल्कुल देखिए, हमको इसमें इंतजार करना चाहिए, कि कोट ने और क्या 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 कहा है, इस मामले में जमानत मिल चुकी है, अर्विंद केज़िवाल कोट से भी निकल गए है, यह मैं अपने दर्शकों को ताज़ा अपरेट दे रहा हूँ, और यह सारी जानकारी हम थू को लाइव बाते मिल रही है, कोट ने इस मामले में क्या कहा है, वो बहुत महाथबूर होगा, क्योंकि इससे पूरे कतिज राप घुटा लेगी, कि एक तैह जाच की दिशात होगी, कि आगे किस दिशा में यह जाच जाएगी, क्योंकि आप इस बात से अंदादा लग कि अगर अरविंद के जिवाल एडी के सामने पेश होते हैं वो एडी के सवालों के जवाब देते हैं तो इससे कई नगाई जाच में सहयों होगा और एडी भी यही दलील कोट में दे रही है जमानत मिलना अलग चीज है क्यों टेक्निकल पहलू है जमानती धाराओं में एडी के मुखिया है मुख्यमंत्री भी है और इसके साथ साथ उनकी देखरेक में यह सारा मामला हुआ है ऐसा एडी दावा करती रही है आनंद जो अरवन केजवाल की वकील है रमेश गुपता क्या कोई जानकारी इस बार में निकल कर सामने आई है कि उन्होंने क्या दलील दी है कोड के सामने देखिए कुज़ेर के बाद जो रमेश गुपता है वो भी वहाँ पर मीडिया से बात करेंगे बताएंगे कि किस तरह की कूरी कोड के सुनवाई रही है लेकिन जो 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 जमानत मिली आनंद लोटेंगे आपके पास अरुन के जुवाल के इस पूरे मामले प आपको बता दे मुखे मंत्री आर्विंद के जिवाल दिली की राउस जिवनी कोड में पेश होने के लिए पहुंचे थे जहाँ पर उन्हें निजी मुचल के पर 15,000 के निजी मुचल के पर फिलाल के लिए बेल दे दी गई है और ED की याचिका से जुड़ा हुए पूरा मा देखिए अंकीता जो जानकारी आ रही कि रमेज गुपता आप बहच की सुरुवात करेंगे यहने कि अभी जो 114 की जो कारवाई थी जो कंप्लेंट फाइल कीती ED ने उस मामले में जरूर अर्विंद के जिवाल को राहत मिल गई है उन्हें 15,000 के बेल बॉंड पे जमनत मि अभी कोड में जब बहच शूर होगी तब यह तमाम चीज़ें साफ हो पाएंगी कि किस तरह से रमेज गुपता जो अर्विंद केजरिवाल तरफ से पेश हुएं वो क्या देखिए आनम लॉटेंगे आपके पास कि लिए रेटर विकरां हमारे साथ जुड़ गए है विकर से रेटर रवाई कोड में हमने जो अर्विंद कर्वाल देली के मुक्तेमिंत रिकवाइ को संबन किया है उनकी की कामील नहीं हो पा रहई है वो फोट में यानबुश्कर नहीं गहिए वह एक शांबुश कर पेश नहीं हो रहह है और 500 रुपे जुर्माने का प्रावधान है ये बेल लोबल बेल कोट के सामने बेल उन्हें मिल गई है अब वो अपने धर वापिस निकल गए है अब इस मामले के शिकायट पर बहस चलेगी तुनों पक्स अपनी जलीरे रखेंगे कि आखिर अर्विन केज़िवाल ने समन की सामील क्यों नहीं की ये उनके वक्कील बताएंगे और जो समन पर आना चाहिए था वो ईडि की, इसका इडि के बाकी समन जाड़ी करने से या आगे समन जारी करने से कोई तालूक नहीं है, किसी भी तरह का तालूक नहीं है, इसी अभी भी अर्विन केजरिवाल को समन कर सकती है, दोबारा से उन्हें बुला सकती है, लेकिन इस कोट के सामने ये सवाल नहीं है, कि अर्विन केजरिवाल को कोट एडी के सामने पेश करवाया जाए ये कोट को तैय नहीं करना, कोट के सामने केवल इतना मामला है कि अर्विन केजडिवाल पिछले समन पर पेश नहीं हुए, लेहाजा उनके ख्लाफ आईटीजी के तहट अपराद बनता है, उस अपराद के लिए शिकायत ED की थी, जिस मामले में अर्विन केजडिवाल ने पे साज करना चाहती है गुलाने के लिए, उस पर तो अभी भी अर्विन केजडिवाल की मुश्किलें बढ़ेंगी ही आगे, ऐसा है क्या? देखें अंकीता बिल्कुल जिस तर से विकरान जी ने भी बताया, वो कानूनी यही पहलू है कि जो 174 की कारवाई के लिए ED कोट पहुँची थी, कंप्लेंट फाइल की थी, उस वो एक जमानती अपरात था, इसलिए अर्विन केजडिवाल को जमानत मिले की और वो निकल लेकिन यह थे अभी PMLA का जो PMLA के तहर्ष जो सम्बंस किये गए अर्विन केजडिवाल को आठ बार, अभी उस पर अब यहां पर बहश होगी, उस पे ED अपनी दलील रह सकती ही, कोट को बता सकती ही कि अर्विन केजडिवाल को आठ बार सम्बंस किये जा चुके हैं और वो सम्बंस के भी अर्विन केजडिवाल पेश नहीं होते है, तो एक तीसरी कंप्लेंट फाइल भी जो है, वो ED जो है, वो क्राउजविनी कोट में कर सकती ही, जैसे कि हमने देखा हेमन सोरेन के मामले में, हेमन सोरेन की गिरपतारी की बाद भी एक कंप्लेंट फाइल जो है, वो ED ने कोट में फाइल करी थी कि हमन सोरेन मुख्यमंतरी थे, और वो ED की पूस्ताज में लगतार 7-8 सम्बंद के बावजूद भी पेश नहीं हो रहे थे, तो ये कानूनी विकल्प है, ED के पास भी है, और अर्विन केजडिवाल के वकीलों के पास भी है, जिस तरह से जम सम्बंद भी कर सकती है, जे, आनन्द ये तो हमने ED के पास कौन सा विकल्प इनकी बात करें, लेकिन मानों ज़र हमें अब यहीं समझाईए कि आब आवजूद पार्टी और खासकर अगर अरुवंद केजडिवाल की बात करें, तो उनके पास क्या कुछ विकल्प दिखाई अukर में सारी बनीती, हलाएं कि ये चर्चा जरूर चलीती कि बनाये जाए या नहीं बनाया जाए, और हम अभी आपको बता दें की, कोट में क्या हुआ हो यह बी पता देते हैं, कोट में हुआ यह तरीके से कि ED की तरफ से कोई विरोत इस बात का नहीं किया गया, जब जमानती वरिंट आप बरियें और आप घवानत से चल रही है । अलेकिन तुरए कि पाइधी दें फासे लगातार ये जरूर। कहा गई कि यह सारे समंध क्यों के यह हैं और से राजनीतिक से ठेर्ट कानूने कोई जानकारी किया इस बारे में आ रहे है कि अपसे थोड़ी देर में के कविता भी राउजेवनी कोड पहुँचने वाली हैं? बिल्कुल देखिए पीमले का जो मामला है वो इसी कोट में चल रहा है थूड़ी देर के बाद के कविता को भी पेश किया यहां पर जाएगा हैदरवाद में कल उनकी गरफतारी हुई थी देर रात उनको एड़ी हेड़क्वाटर लाये गया है आज सुबह उनका मेडिकल कराये गया है टीम बकाईदा मेडिकल के लिए पहुंची थी कल कारवाई की दौरान पांच घंटे उनकी घर पर चानवीन चली है उसमें पांच मोबाईल फॉन जब्त हुए है और दो समन्स पर के कविता ने कोई जवाब नहीं दिया था इसके चलते के कविता को गरफतार किया गया है और बकाईदा पंच नामा में ये भी लिखा गया है कि उनकी गरफतारी की समय ब्यार्स के तमाम नेता कार करता उनने सरकारी काम में एजैंसी के काम में बादा पहुचा ही है तो इन तवाम ये दूसरा पहलू है मामला एक ही है अब कारी नीति का और इसमें थोड़ी दे के बाद के पेशी भी इसी राव जवेनी कोर्ट में होनी है ठीक है मानव एक बार आनन का भी रुख कर लेते हैं आनन कोर्ट में क्या कुछ हुआ है कोई जानकारी इस बारें में पॉइंट दर पॉइंट हमारे दर्श्कों को समझाएं देखिए आरविन केजरिवाल आज कोट पहुँचे उनके जो वकीले रमेज गुपता वो कोट पहुँचे थे जो एडी के तरब से जो एडिस्नल सॉलिस्टेट जनरल थे वो कोट पहुँचे थे और उसके बाद वहाँ पर चुकी मैंने आपको पहले ही बताए कि ये जमन अनती अपरात था इसलिए अरविन केजरिवाल को बेल बॉर्ण भरके उन्होंने जमनत ले लिए और वो वापस निकल गए अभी अब जो है वो सुनवाई चल रही है अभी रमेज गुपता जो है अपनी बात रख रहे हैं उसके बाद एडी की तरफ से अपनी बात रखी जा सकती है वो नोवा संबन भी अरविन केजरिवाल को दे सकती है अगर अरविन केजरिवाल नोवे संबन पर भी नहीं आते तो उन्हें दसवा संबन भी जो है वो भेजा जा सकता है तो देखना होगा कि क्या अब एडी के तरफ से किस तरह की आगे रणनीती होगी क्या व जो है वो ते होगा कि अर्विन केजरिवाल को लेकर ED आगे क्या करना चाहती है या किस तरह की वो कानूनी विकल्प का इस्तमाल करेगी